Dear students, welcome to our educational channel Mechanical Pandit. हमने Theory of Machine के अंदर, अ, Screw Jack लास्ट क्लास में डिस्कस किया था और ये Screw Jack का पूरा कॉन्सेप्ट हमने बताया था और इसके डिफरेंट टर्मिनोलॉजी हमने यूज किया था पूरा डिटेल में। अब आज देखिए, जस्ट हम एक कॉन्सेप्ट जो बताना चाह रहे हैं कि ये आपका Screw Jack है, तो किसी इसका कोई भी एक स्क्रू ले लेते हैं, जैसे हमने, अ, फ्री बॉडी डायग्राम बनाने के लिए यदि हम एक स्क्रू ले लें तो उसका कुछ इस तरह का बना था हमारा, और ये हमने बताया था कि हेलिक्स एंगल है, ठीक है ना। तो ये हेलिक्स एंगल आपको जो अल्फा है ये हॉरिजॉन्टल प्लेन है, दैट मीन्स कि पाई डी, और इसी के ऊपर क्या रखे थे हम, बॉडी रख सकते हैं, दैट मीन्स कि ये बॉडी जो है हमने इसके ऊपर रख लिया। तो आज हमारा ये टॉपिक भी है, लेक्चर नंबर हमारा 62 है यहाँ पे, और torque required to lift the load, that means कि इस लोड को लिफ्ट करेंगे। तो कैसे लिफ्ट करेंगे, तो देखिए यहाँ पे आप संभवतः देख भी रहे होंगे कि ये आपका सेम यही पोर्शन है, ये जो है आपका वही चीज़ यहाँ पे है। तो यहाँ ध्यान दीजिए, ये आपका इंक्लाइंड प्लेन की तरह बिहेव कर रहा है, कर रहा है कि नहीं। इसके ऊपर लोड है, इसके ऊपर लोड दैट मीन्स कि ये लोड जो है क्या कर रहा है, ये लोड एक्ट कर रहा है डब्लू, ठीक है। और आपका पर्पज क्या है, to lift the load. Load यदि लिफ्ट कर रहा है ऊपर की ओर, ऊपर यदि लोड लिफ्ट कर रहा है तो फ्रिक्शनल रेजिस्टेंस किधर लगेगा, डाउनवर्ड डायरेक्शन में एफ, ठीक है। और ये डब्लू वर्टिकली लगेगा क्योंकि ये क्या है आपका सेंटर ऑफ ग्रेविटी के कारण जो है हमेशा वर्टिकल कंपोनेंट होगा। तो इसका दो कंपोनेंट, एक डब्लू साइन अल्फा और डब्लू कॉस अल्फा हो सकता है। दूसरा चीज़ कि आप इस पे लीवर पे पी एफर्ट लगा रहे हैं, देखिए एफर्ट लगा रहे हैं आप, तो ये एफर्ट का भी दो कंपोनेंट होगा, एक चूंकि अपलिफ्ट कर रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, तो ये पी कॉस अल्फा ऊपर और पी साइन अल्फा इधर नीचे, ठीक है। तो ये आपका कॉन्सेप्ट था। तो अब इसको कैसे हम बनाएंगे, तो अब ध्यान दीजिए, हमें निकालना क्या रहता है यहाँ पे, हमेशा आपको निकालना रहता है दिस पी एफर्ट। किसी लोड डब्लू को अपलिफ्ट करने के लिए at an helix angle phi and given angle of friction phi, phi, angle of friction यहाँ पे क्या होगा, एंगल ऑफ फ्रिक्शन फाई और कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन कितना हो गया, कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन म्यू, और load W is given, helix angle is given and this is the effort that you have to find the effort. तो एफर्ट हम कैसे निकालते हैं, तो बहुत ही आसान है, ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा। सबसे पहले यहाँ क्या कर दीजिए कि आप Forces को हम रिजॉल्व कर चुके हैं, ठीक है ना। तो सबसे पहला केस लेंगे resolving the forces, Resolving the forces along the plane, ध्यान दीजिएगा along the plane, along and perpendicular to the plane, दो ही तो है क्योंकि नॉर्मल रिएक्शन है, ये लोड है, तो लोड का हमने कंपोनेंट यहाँ तोड़ दिया। तो रिजॉल्विंग दी Forces, तो अब अलोंग दी प्लेन है, तो प्लेन के अलोंग क्या क्या लग रहा है, देखिए यहाँ पे ये इधर लग रहा है आपका पी कॉस अल्फा, देख रहे हैं पी का दो component, P cos alpha P sine alpha, तो पी कॉस अल्फा और इधर दो लग रहा है, तो ये P cos alpha equal to क्या हो जाएगा, एफ प्लस ये डब्ल्यू साइन अल्फा, ये इक्वेशन नंबर वन मान लीजिए, हो जाएगा। ठीक है, अब दूसरा ध्यान दीजिए, resolving the forces, resolving the forces perpendicular to plane क्या हो जाएगा, देखिए तो ये आर एन ऊपर लग रहा है, यही है ना नॉर्मल रिएक्शन, और इधर क्या लग रहा है आपका पी, पी साइन अल्फा, देखिए P sine alpha plus W cos alpha, ये इक्वेशन नंबर क्या हो गया टू। अब ध्यान दीजिए यहाँ पे equation one, equation one, putting the value of equation one, देखिए पहले हम लिख देते हैं, ये ध्यान दीजिए तो P cos alpha equal to F के जगह पे म्यू आर एन लिख सकते हैं, क्योंकि एफ इक्वल टू क्या होता है म्यू आर एन हमें मालूम है, तो म्यू आर एन अब प्लस क्या हो जाएगा डब्ल्यू साइन अल्फा, यहाँ पे mu R N P cos alpha, mu और आर एन, आर एन की जगह पे ये रख सकते हैं हम क्या, देखिए तो from equation two we can keep here value of R N, तो पी साइन अल्फा प्लस क्या हो जाएगा W cos alpha plus W sine alpha, हो सकता है कि नहीं। अब यहाँ पे देखिए म्यू का भी वैल्यू जो है यहाँ पे क्या होता है टेन फाई, ये भी आपको मालूम है। तो अब यहाँ पे हम टेन फाई रखने जा रहे हैं, तो यहाँ ध्यान दीजिएगा P cos alpha equal to क्या रखे टेन फाई, और इसको अंदर ही रहने देते हैं, P sine alpha plus W cos alpha plus W sine alpha. ठीक है, अब ध्यान दीजिए टेन अल्फा को क्या हम साइन सॉरी टेन फाई को sine phi upon cos phi रख सकते हैं, कॉस फाई, और ये क्या हो जाएगा P sine alpha plus W cos alpha plus W sine alpha. अब देखिए इसको हम सॉल्व कर रहे हैं तो ये कॉस फाई इधर आ जाएगा, तो देखिए तो पी कॉस अल्फा और कॉस फाई को हम इधर ले लिए, कॉस फाई इक्वल टू क्या हो जाएगा पी साइन फाई को अंदर लिए तो sine phi साइन फाई और साइन अल्फा प्लस ये साइन फाई यहाँ पे जाएगा तो क्या होगा, W sine phi cos alpha, ठीक है, प्लस क्या हो जाएगा, ये डब्लू साइन अल्फा और कॉस अल्फा भी इधर जाएगा, कॉस फाई सॉरी, ठीक है। अब यहाँ ध्यान दीजिए, ये P आपका क्या हो गया, P यहाँ पे कॉमन ले लीजिए तो क्या हो जाएगा, cos alpha cos phi minus इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, साइन फाई साइन अल्फा होगा कि नहीं, और यहाँ पे इक्वल टू क्या हो जाएगा, W कॉमन ले लीजिए तो क्या बचा, sine phi cos alpha plus sine alpha cos phi, यही होगा हमारा, ठीक है। अब ध्यान दीजिए यहाँ पे P इक्वल टू हम क्या लिख सकते हैं, चाहे P रहने दीजिए, ये देखिए तो cos A cos B minus sine A sine B का फॉर्मूला बन रहा है कि नहीं, cos A cos B minus sine A sine B का फॉर्मूला बन रहा है, ठीक है ना। और यहाँ पे sine A cos B plus cos A sine B, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, कॉस अल्फा प्लस फाई, और इधर क्या हो जाएगा, W sine alpha plus phi, यहाँ भी हो गया। देखिए दोनों जगह आ रहा है कि नहीं, यहाँ पे P इक्वल टू क्या हो जाएगा, W sine alpha plus phi अपन क्या हो जाएगा, कॉस अल्फा प्लस फाई। तो यहाँ पे P इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, W tan alpha plus phi लिख सकते हैं क्या, ध्यान दीजिए ये लिख सकते हैं। तो that is your final equation, ठीक है ना, for the given load, final equation for the effort applied, that means कि W लोड आपको अपलिफ्ट करने के लिए, ठीक है ना, कितना एफर्ट लगाना पड़ेगा, W into tan alpha plus phi, ठीक है। अब यहाँ पे इसी के साथ जो है मान लीजिए कि सरफेस इज टोटली फ्रिक्शनलेस, ठीक है ना, तो आइडियल एफर्ट कितना होगा, आइडियल एफर्ट दैट मीन्स कि पी नट, जब आपका कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन जीरो है, दैट मीन्स कि म्यू आपका क्या है यहाँ पे जीरो है, दैट मीन्स कि फाई क्या है जीरो है, तो क्या हो जाएगा P nut equal to W tan alpha. तो यहाँ पे एफिशिएंसी ऑफ Screw Jack निकालेंगे यदि आप, एफिशिएंसी ऑफ Screw Jack, तो क्या हो जाएगा ideal effort upon actual effort, ideal effort upon actual effort, ठीक है। और आइडियल एफर्ट कितना है, P nut upon P, P nut कितना है, W tan alpha upon W tan alpha plus phi. देखिए तो ये एफिशिएंसी कितना हो जाएगा, tan alpha upon tan alpha plus phi. तो that is the efficiency of screw jack, ठीक है ना, वाइल अपलोडिंग दी लोड, ठीक है ना, वाइल लिफ्टिंग दी लोड, ठीक है। अब इसमें एक टर्म आता है, ध्यान दीजिएगा, that is the torque required, ठीक है ना, how much torque will be required to uplift the load. तो ये तो हमारा एफर्ट निकल गया दोस्तों। अब देखिए हम चाहते हैं क्या निकालना, टॉर्क रिक्वायर्ड, ठीक है ना। तो अब हम क्या लिख सक-, लिख सकते हैं, torque required to overcome the friction between screw and nut. Screw and nut मतलब ये देखिए आपके सामने है, यही आपका क्या है, ये स्क्रू हो गया और ये नट हो गया, इसी के बीच में तो ये अपलिफ्ट हो रहा है, ठीक है। तो स्क्रू और नट जो है उसके बीच का आप डिफरेंस, अ, टॉर्क देखें तो ये टॉर्क कितना निकल जाएगा आपका, torque one equal to effort applied into radius, that means कि डी बाई टू, ठीक है ना। अब ये पी का वैल्यू अभी अभी आप निकाले हैं, ठीक है। अब पी का वैल्यू देखिए क्या निकाले हैं आप, आपके सामने है यहाँ पे, यही W tan alpha plus phi, that means कि W tan alpha plus phi into D by two, यही हो गया ना, इंटू डी बाई टू। तो ये आपका एक इक्वेशन हो गया। अब when the load, when the axial load is taken up by thrust collar, अब यहाँ पे जब आप देखेंगे तो ये थ्रस्ट कॉलार, इसको क्या बोले थे हम, कॉलार बोले थे। इसका पूरा बेसिक कॉन्सेप्ट हमने, अ, लास्ट लेक्चर में बताया भी था। तो ये कॉलार के ऊपर भी जो है आपका क्या लग रहा है, थ्रस्ट लग रहा है। तो ये थ्रस्ट कॉलार का जो है, अ, पाइवट कॉलार में हम बताएंगे दो तीन वीडियो के बाद कि यहाँ पे यूनिफॉर्म वियर और यूनिफॉर्म जो है, अ, प्रेशर का कंडीशन लेते हैं, ठीक है ना। तो आप कोई भी कंडीशन एक लेंगे, जैसे यूनिफॉर्म, अ, वियर का लेते हैं, थ्रस्ट कॉलार जो है फ्लैट सरफेस मान करके यहाँ पे यदि हम इसको लेते हैं और सो that जो है कि यहाँ पे लोड जो लग रहा है तो लोड शुड नॉट रोटेट, ठीक है ना। So that the load does not rotate with the screw, then the torque required to overcome the friction by the collar, कि इतना friction होना चाहिए कि लोड रोटेट ना करे, तो उसके लिए आप कितना निकाल सकते हैं friction, तो ये तो स्क्रू का Friction निकालें तो यहाँ निकालेंगे आप torque required to overcome the friction by collar, by collar surface so that the load should not rotate, load rotate नहीं होना चाहिए, ध्यान रखिए। तो उसके लिए आप क्या निकालते हैं टी टू, ये राम कहानी हम नहीं लिख रहे हैं, आप समझ लीजिए। तो टी टू इक्वल टू हम क्या लिख सकते हैं, mu one into W, mu one क्या, म्यू इसके लिए हम कोफिशिएंट ऑफ Friction लिखे थे और म्यू वन इसके लिए कोफिशिएंट ऑफ Friction लिख रहे हैं। यदि दोनों बराबर होगा तो दोनों म्यू ले लेंगे, तो म्यू वन डब्ल्यू इंटू ये इनर रेडियस और इनर रेडियस और आउटर रेडियस का एवरेज, तो क्या होता है R one plus R two by two, ठीक ना। तो that means कि mu one W into R, यदि दोनों का कोफिशिएंट ऑफ Friction बराबर हो, that means कि स्क्रू नट के बीच में जो कोफिशिएंट ऑफ Friction था उसको हमने क्या लिखा था म्यू, और इसके बीच के जो कॉलार एंड, अ, जो ये फ्लैट सरफेस है, हेड जो है, इसके बीच का जो, अ, कोफिशिएंट ऑफ Friction है उसको हम क्या लिख रहे हैं म्यू वन, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल टॉर्क जो यदि आप निकालेंगे, total torque required, total torque required to overcome the friction या to rotate, to rotate the screw, that means to rotate the screw, that means to uplift the load. तो इसमें जो है आपका टोटल टॉर्क क्या हो जाएगा, T equal to T one plus T two, that equal to P into D by two, ये ध्यान दीजिए P into D by two और प्लस ये म्यू वन डब्ल्यू आर। देखिएगा कई बार म्यू और म्यू वन दोनों बराबर हो जाता है, ठीक है। तो that means दी ये जो है आपका P into D by two हो गया। If suppose P one is the applied load at the end of lever, P is the effort applied. अब ये जो है डायरेक्ट यदि यहाँ पे हम कैलकुलेट कर रहे हैं, क्या ये सपोज कीजिए कि पी वन है, तो ये टॉर्क जो है यहाँ पे क्या हो जाएगा, यही टॉर्क यहाँ पे यदि निकालेंगे at the end of lever, क्या है torque applied at the end of lever, torque at end of lever, तो ये क्या हो जाएगा दोस्त, ये P one into L effort into distance, यही टॉर्क निकलेगा अपना, ठीक ना। तो P one into L will be equal to this torque, ये टॉर्क के टोटल बराबर होगा, ठीक है ना। तो these are the basic concept, ठीक है। अब इसमें लास्ट थोड़ा सा कॉन्सेप्ट ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। That means torque equal to P into D by two हो जाएगा। अब यहाँ पे लास्ट एक कॉन्सेप्ट याद रखिएगा कि हम जो है ये P जो एफर्ट था, ये P जो एफर्ट था वो हम लगाए हैं किसके लिए, लोड अपलिफ्ट करने के लिए, ठीक ना। तो यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट आता है that is called mechanical advantage, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, Mechanical advantage.
जिस तरह से Mechanical Pandit का अपना एडवांटेज है, उसी तरह से Screw Jack में भी मैकेनिकल एडवांटेज का अपना एडवांटेज है। वो क्या है मैकेनिकल एडवांटेज? कि आपने ये लोड जो है P लगाया किसके लिए, ये W लोड अपलिफ्ट करने के लिए, ठीक है ना। तो basically mechanical advantage is the ratio of load lifted. ये जो है mechanical advantage is the ratio of load lifted. अब लोड कितना लिफ्ट किया है आप, ये W load lifted upon effort applied, upon effort applied, effort applied, effort applied at what point, effort applied at the end of lever, ये हमेशा ध्यान रखिएगा। तो ये आपका मैकेनिकल एडवांटेज निकल करके आएगा कितना, ये load lifted upon effort applied P one, ठीक है। और यही W और P1 के जगह पे आप क्या लिख सकते हैं, P into D by two D by L. ये देखिए यहाँ पे, ठीक है ना, ये P1 जो है आप यहाँ पे P1 जो है क्या निकाल सकते हैं, P D upon two L, ठीक है ना। That means कि ये PD आपका ये वाला डायमीटर और ये L क्या हो गया, डिस्टेंस, ठीक है ना। तो आप यहाँ पे P1 की जगह पे ये क्या ले सकते हैं, P D upon two L, ये टू एल ऊपर चले जाएगा, ये टू एल आ सकता है, ठीक है ना। और दूसरा चीज़, इसी को हम W into two L तो रहेगा ही रहेगा, ये P के जगह पे हम W टेन जो है निकाले हुए हैं। आप देखिए यहाँ पे ये W tan alpha plus phi, तो क्या ले सकते हैं, P के जगह पे W tan alpha plus phi into D, तो ये W और W कैंसिल हो जाएगा। दैट मीन्स कि two L length of the lever upon D into tan alpha plus phi, ठीक है ना। तो एक चीज़ यहाँ पे आप समझे होंगे जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी कई बार थोड़ा सा घुमा करके पूछता है कि जो मैकेनिकल एडवांटेज है that depends on the given length of lever, diameter of the cylinder, thread, alpha is the helix angle, phi is the coefficient of friction, that is angle of friction. That means कि लोड कितना आप उठा रहे हैं ये मैकेनिकल एडवांटेज से कोई लेना देना नहीं है। दैट मीन्स कि लीवर की लेंथ यदि आप बढ़ाते हैं तो आपका मैकेनिकल एडवांटेज बढ़ जाएगा। तो इधर देखिए लीवर को छोड़ करके आपके हाथ में कुछ नहीं रहता। ये जब आप Screw Jack खरीदते हैं तो ये डी फिक्स रहेगा, अल्फा फाई सब फिक्स रहता है, ठीक है। आप जो चेंज कर सकते हैं तो लीवर, तो लीवर का लेंथ यदि आप बढ़ाते हैं तो मैकेनिकल एडवांटेज बढ़ेगा, लेकिन अप टू सम लिमिट। एक लिमिट के बाद क्या होगा कि यदि आप बहुत ज़्यादा इसको बढ़ा देंगे तो due to bending it will bend rather than to lift the load, ये खुद ही बेंड हो जाएगा, ठीक है ना। सांप को जिस लाठी से गए थे मारने, सांप तो मरा नहीं, लेकिन सांप इतना स्ट्रांग था कि लाठी ही अपना टूट गया। तो that will be the case here, ठीक है ना, क्योंकि लेंथ आप इसका बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ा सकते हैं। तो ये था दोस्तों हमारा torque required to lift the load, ठीक है ना, torque required to lift the load. तो हमने देखा कि torque required to lift the load आपने कैसे निकाला, ये पूरा फोर्स को रिजॉल्व करके, और ये हमारा torque required to lift the load निकल गया था, P equal to W tan alpha plus phi. ये efficiency of the screw jack while lifting the load निकल गया था। और लास्ट में हमने आपको torque required and mechanical advantage हमने बताया। दोस्तों अब नेक्स्ट वीडियो में ये जो था हमारा अभी कॉन्सेप्ट किसके लिए, टू लिफ्ट द लोड, ठीक है। अब हम निकालेंगे torque required to lower the load, कि अब हम जो इसको यही बॉडी को जब हम नीचे लाएंगे, क्योंकि आपने ट्रक को अपलिफ्ट कर दिया, मान लो ट्रक पंचर था और आपने Screw Jack लगाया, उसको लिफ्ट करके आपने पंचर बना लिया, अब फिर उसको नीचे भी तो करना है, तो नीचे करने के लिए भी ऐसा नहीं है कि ऑटोमेटिक वो नीचे आता है, you will need to apply some torque at the end of at the end of lever to lower the load. तो what amount of torque will be required while lowering the load, तो इसका हम लोग टॉर्क निकालेंगे और फिर इसी वीडियो में हम कंपेयर करेंगे कि लिफ्ट के लिए कितना टॉर्क लगा और लोअर के लिए कितना टॉर्क लगा, ठीक है। पेड़ पे चढ़ने में कितनी एनर्जी लगी और उतरने में कितनी एनर्जी लगी, तो ध्यान रखिए कई बार उतरने में ज़्यादा एनर्जी लगती है, ठीक है। तो उस चीज़ को हम लोग डिस्कस करेंगे। तो thank you for watching this video. आप देखिए नेक्स्ट वीडियो में हमारा कि कैसे हम torque required to lower the lift निकालते हैं, ठीक है। तो थैंक यू. इसको लोअर द लोड कैसे निकालते हैं आप नेक्स्ट वीडियो में देखिए, और स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, और देश में अच्छे नागरिक की ज़रूरत है, तो आप पढ़ें और कुछ जीवन में उन्नति करके इस दुनिया को दिखाएं कि हम भारतवासी हैं। तो thank you very much for watching this video.